तो आज की वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं कि आखिर मार्केट आवाग के कैसा रहने वाला है और आज की वीडियो में आपको एक सिर्फ और सिर्फ एक ऐसे स्टॉक्स बताएंगे जो कि आपको आने वाले दिन में काफी अच्छा मूबेंट देगा जो ब्रेक आपको प्रॉफिट रिटन दे देगा तो अगर आप लोग चैनल पे नए है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए गा वीडियो कर बसंद आएगी जरू लाइक कीजिए गा चैनल को सपोर्ट कीजिए आप लोग के इस चैनल पर हम सिर्फ वह वीडियो डालते हैं जो जो हाग और आप लोगों ने मिल देखा उगा जितने सारे स्टाक सुम ने बन्याज़ाय थे अप लोगों Carsonu सबने काफि अच्छा डिए जो become मेरा टाइम पिरिएट सिर्फ फर सिर्फ टो विक का था और इसने सारी स्टॉक्स ने मेरे तीन या चार दिन में ही सारे रिटर्न दे दिये तो अगर आप लोग चैनल पर नहीं है चैनल को ज़रूर लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए गा और इस वीडियो में आच लिए है हाई बनाए इसने 11,617 का जो कि अब बिलकुल यह मेरे लग रहा है कि अब यह 750 टच जल्दी ही कर देगा 11,750 आपको हो सकता है कुछ दिन में देखने को मिल जाए क्योंकि 11,600 पर सपोर्ट काफी अच्छा मिल रहा था वहां से सेलिंग पर सब्सक्राइब को तोर दिया थ काफी बड़ी है मुवमेंट दिया एस्टेट बैंक आज करेंट मार्कर पैसे आप लोग देख रहे है 215.65 पैसे का है और इंडसीन में में काफी अच्छा चेंजे देखने को मिला जो कि इसने भी ब्रेक आउट दे दिया है और रेडी हो चुका है अपसाइड मूफ कर नि नहीं हुआ है रेलाइंस काफी नीचे रहा कोटक बैंक इनफोसीस आईटी सी हिंदुस्तान यूनिलीवर भारती एर्टेल जितने सारे इटी सेक्टर थे सब कुछ नीचे ही थे तो आज का टोटल हम लोग का दिन था सिफ और सिर्फ आज रियल्टी सेक्टर में काफी सारे काफी सारे स्टॉक्स ने काफी अच्छा मोमेंट दिया चलिए हम लोग आज इंडेक्स के बारे बात करते हैं क्या की रहा यूस मार्केट में क्या हुआ तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं काफी स्ट्रॉंग हो चुक है अभी इसने क्लोजिंग दिया है अभी मार्केट करते हैं कि बैंक निफ्टी काने वाला का हम लोग देख ए प्रेडिक्ट करते हैं कि आने वाला मार्केट कैसा रहे गा तो जैसा कि बैंक निफ्टी में सब सब क्लियर दिख दा है कि काफी अच्छा इक इंपॉर्टेंट लेवल था 23,228 के एप्लों के काफी रिजिस्टें के 23,000 के लेवल को इसने तीन बार टच्च किया लेकि नीचे गिर गया और यहां पर काफी सारी लोगों ने उमीड किया हुआ कि यहां पर भी जब रेस्टेंस है 23,200 के आसपास यहां से भी मार्केट पलटेगा हो सकता है कि काफी लोगों पैसा गवाई भी होंगे लेकि प सबसे ज्यादा आप लोग अगर देख रहे होंगे तो बैंकिंग सेक्टर काफी ज्यादा सपोर्ट किया है निफ्टी को पर जाने के लिए क्योंकि बैंक देखिए निफ्टी बैंक 23,600 प्राइस चल रहा है इसने क्लोजिंग दिया था 23,000 23,414 का इसने क्लोजिंग दिया जैसा काफी हाई हो चुका है और इंडेक्स कोंट्रिब्यूटर्स में भी अगर देखें तो काफी अच्छा मोवमेंट दिया है इसने वी के लिए करने उसकता है तो मेरे अकोडिंग ली मेरे अकोडिंग ली डेफिनेट्ली यह भी बैन्क निफ्टी अब बिल्कुल हो है 24,000 के लेवल को टच करने के लिए यह 24,000 को लेवल टच तब ही करेगा अगर एक बार हम शॉट ट्रम टाइम प्रियर पर देख लेते हैं तो तो अगर यह तो यह बिल्कुल रेडी हो चुका है उपर जाने के लिए अगर बस इसका एक लेवल बन रहा है यहां पर एक बार हम लोग फोटी फाइव मिनट्स के चार्ट पर देख लेते हैं एक छोटा सा इसने लेट करने लिए हाज उपर गिया था 23,000 23,000 690 को हाला कि 700 नहीं किया इसन कि अच्छा सपोर्ट काफी स्ट्रॉंग सपोर्ट इसने बना लिया है 23,000 के लेवल पर 23,450 के लेवल पर काफी अच्छा सपोर्ट इसने बना लिया है तो चलिए अब हम लोग बात करते हैं कि जैसा कि हमने अल्रडी बताया कि आज के वीडियो में आपको एक ऐसे स्टॉक के बारे में बताएंगे जो आने वाले कुछ दिनों में सिर्फ और सिर्फ जिसका मेना टार्गेट रहेगा टू विक्स का अल्रडी हम पहले बोल रखा कि अगर पसंद आई है तो और बेल आइकन जरूर दवाईएगा ताकि आने वाली कोई भी नोटिफिकेशन सो और कोई भी अगर हमने स्टॉक की बारे में अगर कुछ टेकनिकल अनलाइसिस करें तो आपको समझ में आ जाए क्योंकि लूंग टर्म इंवेस्टमेंट के अगर देख रहे होंगे इसने गैप ओपनिंग दिया जो कि काफी अच्छा इंडिकेशन देता है कि मार्केट इसका रेडी हो चुका है अपसाइट के तरफ जाने के लिए तो अगर हम लोग वीकली चार्ट में देखते हैं तो काफी काफी बहुत ही अच्छा चार्ट बना गया है अभी भी आपके पास ऑपरचुनिटी है अगर आपको टू हंड्र टू हंड्र नाइटी फाइफ के लेवल पर दुबारा देखने को मिले तो आप डिफनेटली वहां भी बाई कर सकते हैं अप करेंट मार्केट प्राइस भी बाई कर सकते हैं लेकिन मेरे एक बार आ इस पर फिप्टी परसेंट आप लोग करेंट मार्केट पैस पर बाई कीजिए इन केस अगर कोई डिफ्स देखते हैं नीचे के तरफ अगर आता है तो आपको आपको आपके लिए बाइंग ऑपरचुनिटी काफी अच्छा क्रियेट हो जाएगा तो मेरे लिए सेकेंड ऑ लगता है कि यह जल्दी आपको 200-300 नीचे आपको जल्दी देखने को मिल सकता है मार्केट अगर बहुत जादा गिर जाएगा तो हो सकता है कि यह भी कमजोर हो जाए बैंक निफ्टी का सपोर्ट आपको अगर जाउंच हो जाएगा तो इसका भी घिरना तैह रहेगा लेकि सबसे पहला टार्गेट हमको यहांसे 322 का दीख रहा है जहां पर आपको प्रॉफिट वहां पर कुछ पर्षेंटेज आपको भुग करनी है वहां पर लेकिन अगर हम लोग तो 15 मिनिट्स चार्ट पे देख ले 15 मिनिट्स चार्ट पे भी काफी अच्छा बंधनमेंका रहेगा सेकेंड टारगेट आपको रहेगा रहेगा 300 एक बात हम ठोड़ा शॉटरन टाइम फ्रीम पर देख लेते हैं वन डे के चार्ट पर तो मेरे लिए सेकेंड टारगेट रहेगा आपका 345 के something पे रहेगा 345 second target रहेगा और मेरे जहां पे आपको profit book करनी 100% वो मेरे according lead रहेगा 360 का 360 का मेरे target सामने से एक दम हमको दीख रहा है कि किसी को investment करनी है तो very first target of 322, second target of 345 and last target of जो मेरे analysis के according हमें लग रहा है कि 360 भी आपको profit book करनी है अगर आप long term की सोच रहे है तो आपको भी profit book करनी है और कुछ quantity आपको छोड़ना है ताकि अगर नीचे market आए correction कभी भी देता है तो आपको वहाँ पर भी add करनी है तब तक जूरे रही है मेरे इस channel timex money से channel को support कीजिए ताकि हम आपके support करेंगे अगर आप मेरा support कीजिएगा तो definitely हम आपका support जरूर करेंगे और अभी तक हमने जितने सारी है जो भी आप वीडियो अभी आप लोग स्क्रीन पर देख रहे हैं जितने सारे हमने वीडियो बनाए है आप लोग अगर नहीं देखा है तो एक वह definitely देखिए आप लोग के काम जरूर आएंगी और जितने सारे stocks हमने इसमें बता हैं आपको सलाह जो हमने दिया था advice जो हमने किया था कि buy करने के लिए सारे stocks ने काफी अच्छा moment दिया और अब बिल्कुल भी आप लोगों को कोई भी doubt हो तो definitely आप लोग comment section में पूछ सकते हैं अगर वीडियो पसंद प्रिफ नेटली वीडियो को लाइक कीजिएगा शियर जरूर कीजिएगा और बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा सब्सक्राइब करके तब तक जो रेटर ये time mix money से क्योंकि समय ही पैसा बनाता है